क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा भी स्वयंवर था जिसमें कर्ण और अर्जुन दोनों ही विफल हो गए थे? अधिकतर लोगों को केवल द्रौपदी स्वयंवर का ही ज्ञान है और उसी को सबसे कठिन मान लेते हैं, परंतु द्रौपदी स्वयंवर से भी कठिन और भी कई स्वयंवरों का आयोजन किया गया था, जिनमें लक्ष्य को प्राप्त करना और भी कठिन कर दिया गया था। उन स्वयंवरों के बारे में विस्तार से जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। OM GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। इससे हमें और भी अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। दमयंती का स्वयंवर। निषद के राजा वीरसेन के पुत्र का नाम नल था। उन्हीं दिनों विदर्भ देश पर भीम नामक राजा राज्य करते थे। उनके तीन पुत्र और एक पुत्री थी जिसका नाम दमयंती था। दमयंती तथा नल अतीव सुंदर थे। एक दूसरे की प्रशंसा सुनकर बिना देखे ही वे परस्पर प्रेम करने लगे। कालांतर में दमयंती के स्वयंवर का आयोजन हुआ। इंद्र, वरुण, अग्नि तथा यम ये चारों भी उसे प्राप्त करने के लिए इच्छुक थे। इन्होंने भूलोक में नल को अपना दूत बनाया। नल के ये बताने पर भी कि वह दमयंती से प्रेम करता है, उन्होंने उसे दूत बनाने के लिए बाध्य कर दिया। दमयंती ने जब नल का परिचय प्राप्त किया तो स्पष्ट कहा, आप उन चारों देवताओं को मेरा प्रणाम कहिएगा, किंतु स्वयंवर में वरण तो मैं आपका ही करूंगी। स्वयंवर के समय उन चारों लोकपालों ने नल का ही रूप धारण कर लिया। दमयंती विचित्र परिस्थिति में फंस गई। उसके लिए नल को पहचानना असंभव सा हो गया। देवताओं को मन ही मन प्रणाम कर उसने नल को पहचानने की शक्ति मांगी। दमयंती ने देखा कि एक ही रूप के पांच युवकों में से चार को पसीना नहीं आ रहा। उनकी पुष्पमालाएं एकदम खिली खिली सी दिखाई पड़ती हैं। उनकी आंखों की पलकें नहीं गिरती हैं। वे सिंहासनों पर बैठे हैं, किंतु अपने पैरों से पृथ्वी तल का स्पर्श नहीं करते हैं और उनकी परछाई नहीं पड़ती है। उन पांचों में से एक पुरुष ऐसे हैं जिनकी परछाई पड़ रही है। दमयंती ने पांचवें व्यक्ति को राजा नल पहचान कर उसका वर्ण कर लिया। लक्षमना स्वयंवर। श्रीमद् भागवत पुराण के दशम स्कंद अध्याय तिरासी के अनुसार मद्र नरेश बृहद सेन को जब ये ज्ञात हुआ कि उनकी पुत्री लक्ष्मणा श्री कृष्ण से प्रेम करती है, तब उन्होंने अपनी पुत्री की इच्छा की पूर्ति के लिए जिस प्रकार अर्जुन की प्राप्ति के लिए राजा द्रुपद ने स्वयंवर में मत्स्य भेद का आयोजन किया था, उसी प्रकार मद्र नरेश ने भी किया। द्रौपदी स्वयंवर की अपेक्षा लक्ष्मणा स्वयंवर में ये विशेषता थी कि मत्स्य बाहर से ढका हुआ था, केवल जल में ही उसकी परछाई दिख पड़ती थी। जब ये समाचार राजाओं को मिला तब सब ओर से समस्त अस्त्र शस्त्रों के तत्वज्ञ हजारों राजा मद्र नरेश की राजधानी में आने लगे। उनमें से कितने ही राजा तो धनुष पर तांत भी न चढ़ा सके। बड़े बड़े प्रसिद्ध वीर जैसे जरासंध, अम्बष्ठ नरेश, शिशुपाल, भीमसेन, दुर्योधन और कर्ण, इन लोगों ने धनुष पर डोरी तो चढ़ा ली, परंतु उन्हें मछली की स्थिति का पता न चला। अर्जुन ने जल में उस मछली की परछाई देख ली और ये भी जान लिया कि वह कहाँ है। बड़ी सावधानी से उन्होंने बाण भी छोड़ा, बड़ी सावधानी से उन्होंने बाण छोड़ा, परंतु उनसे लक्ष्य भेद ना हुआ। उनके बाण ने केवल उसका स्पर्श मात्र ही किया। अधिकांश नरपतियों ने लक्ष्मणा को पाने की लालसा एवं साथ ही साथ लक्ष्य भेद की चेष्टा भी छोड़ दी। तब भगवान श्री कृष्ण ने धनुष उठाकर खेल खेल में ही अनायास ही उस पर टोरी चढ़ा थी। बाण साधा और जल में केवल एक बार मछली की परछाई देखकर बाण मारा और उसे नीचे गिरा दिया। सीता जी का स्वयंवर। माता सीता के स्वयंवर के संबंध में अलग अलग कथाएं हैं। रामचरितमानस के अनुसार राजा जनक ने मिथिला में स्वयंवर का एक भव्य आयोजन किया था। वहां बहुत से राजाओं ने वहां बहुत से राजाओं ने भगवान शिव के उस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाने का प्रयास किया, परंतु वह सभी विफल हो गए। तब राजा जनक को बहुत दुख हुआ और फिर वह क्रोधित हो गए और उन्होंने उस स्वयंवर में उपस्थित सभी क्षत्रिय राजाओं के लिए कठोर शब्दों का प्रयोग किया, जिसे सुन लक्ष्मण जी क्रोधित हो गए और उन्होंने कहा कि श्री राम बिना किसी परिश्रम के ही धनुष की प्रत्यंचा चढ़ा सकते हैं। और इसके उपरांत प्रभु श्री राम विश्वामित्र जी के आशीर्वाद और उनकी अनुमति से उस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाते हैं और ऐसा करते हुए वह धनुष टूट जाता है। वाल्मीकि रामायण के अनुसार राजा जनक ने कभी किसी स्वयंवर का आयोजन किया ही नहीं था। राजा जनक ने केवल ये घोषणा की थी कि जो कोई भी शिव धनुष को उठाकर उस पर प्रत्यंचा चढ़ा देगा तो वह उसी व्यक्ति से अपनी पुत्री का विवाह कर देंगे। एक समय जब विश्वामित्र जी श्री राम और लक्ष्मण जी मिथिलाधीश महाराजा जनक के यहाँ होने वाले यज्ञ में पहुंचे, वहां उन्होंने एक अद्भुत धनुष को देखा। उस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए पर्याप्त बल ना तो गंधर्वों में, ना असुरों में और ना ही राक्षसों में था। बड़े बड़े राजा भी ये कार्य ना कर सके। उस विशाल धनुष को श्री राम ने बिना प्रयास के ही उठा लिया और उस पर प्रत्यंचा भी चढ़ा दी। परंतु जैसे ही प्रत्यंचा चढ़ाने के बाद उस धनुष को खींचा तो वह धनुष बीच से टूट गया। तभी वहां राजा जनक ने माता सीता का विवाह प्रभु श्री राम से कर दिया था। द्रौपदी स्वयंवर। राजा द्रुपद ने अपनी पुत्री के विवाह के लिए स्वयंवर का आयोजन किया था, जो बड़ा ही कठिन था। राजा द्रुपद ने जब स्वयंवर की घोषणा करा दी, तब उसे सुनकर सब राजा वहां उनकी राजधानी में एकत्रित होने लगे। स्वयंवर के लिए रंग मंडप का निर्माण किया गया था और वहां धृष्टद्युम्न द्रौपदी को साथ लेकर रंग मंडप के बीच में खड़ा होकर बोला, यहाँ आए हुए भूपाल गण, आप लोग ध्यान देकर मेरी बात सुने। ये धनुष है, ये बाण है और ये निशाना है। आप लोग आकाश में छोड़े हुए पांच पैने बाणों द्वारा उस यंत्र के छेद से लक्ष्य को भेद कर गिरा दें। जो श्रेष्ठ बल से संपन्न वीर ये महान कर्म कर दिखाएगा, आज ये मेरी बहन कृष्णा उसी की धर्मपत्नी होगी। वहां दुर्योधन, विवंशति, विकर्ण, दुशासन, युयुत्सु और दूसरे भी बहुत से महाबली धृतराष्ट्र पुत्र कर्ण के साथ पधारे थे।
इनके अतिरिक्त अश्वत्थामा और भोज उत्तर के साथ राजा विराट, सुशर्मा, पौंड्रक वासुदेव, भगदत्त, जयद्रथ, शिशुपाल और जरासंध आदि कई नरेश वहां द्रौपदी की प्राप्ति के लिए पहुंचे थे। बलराम और श्री कृष्ण आदि वृष्णि और अंधक वंश के प्रमुख व्यक्ति वहां उपस्थित अवश्य थे, पर वे प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए नहीं आए थे। एक एक कर उन सभी राजाओं ने उस प्रतियोगिता को जीतने का बहुत प्रयास किया, परंतु वह सभी विफल हो गए। उनमें से अधिकतर योद्धा तो उस धनुष को उठा तक नहीं पाए थे। अंततः ब्राह्मण वेश में अर्जुन ने लक्ष्य का भेदन कर उस प्रतियोगिता को जीता था। इनके अतिरिक्त हमारे ग्रंथों में और भी बहुत से स्वयंवरों का वर्णन है, जैसे कि कुंती का स्वयंवर, इंदुमती, देवी रुक्मणी, अंबा अंबिका तथा अंबालिका, कलिंग नरेश की पुत्री का स्वयंवर जिसमें कर्ण की सहायता से दुर्योधन ने उस राजकुमारी का हरण किया था। परंतु इन सब में मुख्यतः कन्या को अपना मनोवांछित वर का चयन करना होता था, कोई कार्य या प्रतियोगिता नहीं रखी गई थी। इसीलिए उनका इतने विस्तार से हमने इस वीडियो में वर्णन नहीं किया। अगर किसी अन्य स्वयंवर में ऐसा ही कोई कठिन प्रतियोगिता रखी गई हो जिसका वर्णन हमने नहीं किया, तो कृपया हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।